हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर कुछ जरूरी अपडेट है, सऊदी अरब को लेकर कुछ अपडेट है, इसके अलावा कुवैत फ्लाइट को लेकर बहुत ही जरूरी अपडेट है, साथ में ही ओमान फ्लाइट को लेकर अपडेट है। इसके अलावा नेपाल के काठमांडू से उत्तर प्रदेश के कुशीनगर एयरपोर्ट के दरमियान फ्लाइट सेवाओं को लेकर भी जरूरी अपडेट है। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, फ्लाइट और ट्रेवल की खबरों से लगातार आप जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों सऊदी अरब को लेकर। तो सऊदी अरब में ऐसा लग रहा है कि कोरोना अपनी अंतिम सांसें गिन रहा है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं। अगर आप आंकड़े देखेंगे कोरोना केस के सऊदी अरब में तो ऐसा आप भी कहेंगे कि कोरोना बिल्कुल खत्म होने के नजदीक है, आखिरी पड़ाव पर है कोरोना सऊदी अरब में, क्योंकि कल जो पिछले 24 घंटे में केस रिकॉर्ड किए गए नए केस वो मात्र एक सौ पचासी है। इसके अलावा अगर हम रिकवरी की बात करें तो 301 रिकवरी हुई है। साथ में ही जो एक्टिव केस है इस समय सऊदी अरब में वो 2931 है। अब तक जो डेथ हुई है सऊदी अरब में कोरोना केस से वो 8552 लोगों की हुई है। तो जो आंकड़े अभी आ रहे हैं सऊदी अरब में कोरोना केस के, वो बहुत ही अच्छे संकेत दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि आने वाले हफ्तों में कोरोना केस एकदम से विदा हो जाएगा सऊदी अरब से। तो ये एक बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि कोरोना केस की वजह से, कोरोना की वजह से बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, फ्लाइटें बंद हुई, लोगों की जिंदगियां गई और बहुत सारी तबाहियां हुई, लोगों की नौकरी गई। तो ये एक अच्छा संकेत है सऊदी अरब की तरफ से कि कोरोना केस एकदम से बिल्कुल नीचे आ चुका है और आने वाले कुछ दिनों में आप देखेंगे कि इसकी संख्या एकदम से खत्म हो जाएगी। अब बात करते हैं India Saudi Arab direct flight के बारे में दोस्तों। तो अभी भी इंडिया से सऊदी अरब डायरेक्ट वही लोग ट्रेवल कर सकते हैं जो लोग सऊदी अरब से दोनों वैक्सीन की डोज लगवाकर छुट्टी पर इंडिया आए हुए हैं। तो अभी उन्हीं लोगों को Permission है इंडिया से सऊदी अरब डायरेक्ट ट्रेवल करने के लिए। बाकी लोग जिन लोगों ने इंडिया में अपना वैक्सीन लगवाया हुआ है तो वो लोग अभी डायरेक्ट ट्रेवल नहीं कर सकते, उनको इंतजार ही करना होगा। अगर वो इंतजार नहीं करना चाहते हैं तो वो वाया श्रीलंका होकर, वाया मालदीव होकर, वाया ओमान होकर या ऐसे करके कुछ और देश हैं जहां से वो चौदह दिन स्टे होकर सऊदी अरब के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। बहरहाल इस पर आगे कोई अपडेट होगी दोस्तों तो आपको बताई जाएगी। अब बात करते हैं कुवैत फ्लाइट को लेकर। तो कुवैत की तरफ से एक और अच्छा डिसीजन हुआ है दोस्तों, क्योंकि अभी कुवैत ने कुछ दिन पहले कुवैत के डीजीसीए ने जो एक कोटा निर्धारित किया था कि कौन कौन से देश से कितने लोग आएंगे एक हफ्ते में, उसमें भारत को सिर्फ 760 का कोटा दिया गया था, यानी 760 लोग ही इंडिया से एक हफ्ते में ट्रेवल कर सकते हैं कुवैत के लिए। उसको बढ़ा दिया गया, उसको बढ़ाकर अब 5528 कर दिया गया, यानी 5528 अब कर दिया गया है। अब एक हफ्ते में 5528 लोगों को ट्रेवल करने की इजाजत होगी, इतना कोटा भारतीयों का निर्धारित किया गया है। इसमें जो कुवैत की एयरलाइंस है, चाहे जजीरा एयरवेज हो या इसके अलावा कुवैत एयरलाइंस हो, साथ में भारत की चाहे एयर इंडिया हो या और एयरलाइंस हो, दोनों देशों के एयरलाइंस को बराबर बराबर सीटें बांटी गई हैं, यानी सत्ताईस सत्ताईस सौ चौसठ सीटें कुवैत की एयरलाइंस को मिलेंगी। इसके अलावा सत्ताईस सीटें इंडिया की एयरलाइंस को मिलेंगी। हफ्ते में जो सात दिन जो निर्धारित किया गया है कितने दिन कौन कितने सीटें रिजर्व होंगी, कितने सीटों का कोटा रहेगा, तो जो निर्धारित की गई सीटें वो संडे को छह सौ छप्पन सीटें निर्धारित की गई हैं और मंडे को ग्यारह सौ बारह सीटें निर्धारित की गई हैं, ट्यूसडे को छह सौ अड़तालीस सीटें निर्धारित की गई हैं। इसके अलावा वेडनेसडे को छह सौ अड़तालीस सीटें, थर्सडे को एक हजार अट्ठासी सीटें और फ्राइडे को छह सौ अड़तीस सीटें और सैटरडे को सात सौ अड़तीस सीटें। तो ये सीटों का कोटा निर्धारित किया गया है। पहले सात सौ साठ बताया गया था जो कि बहुत ही कम कम था, ऊंट के मुंह में जीरा वाली हिसाब किताब थी। सात सौ साठ सीटें पूरे इंडिया के लिए, आप सोचिए कि कितना महंगा टिकट होगा। बहरहाल अभी जो पचपन सौ अट्ठाईस सीटें निर्धारित की गई हैं ये भी एक हिसाब से देखा जाए तो कम है, लेकिन सात सौ साठ सीटों से तो ज्यादा है। अब ये कुवैत को लेकर बात हो गई दोस्तों कि एक हफ्ते में इंडिया से कुवैत जो पैसेंजर ट्रेवल करेंगे वो पचपन सौ अट्ठाईस लोगों लोग होंगे। इंडिया की एयरलाइंस को और कुवैत की एयरलाइंस को बराबर बराबर सीटें बांटी गई हैं। अगली अपडेट इंडिया ओमान फ्लाइट को लेकर है दोस्तों। तो इंडिया से ओमान के लिए एक सितंबर से फ्लाइटें शुरू हो गई हैं। इसी सिलसिले में एयर इंडिया ने अपने कुछ और फ्लाइटों का ऐलान किया है, जिसमें से अहमदाबाद से मस्कत के लिए फ्लाइटों का ऐलान किया गया है, जिसमें हफ्ते में तीन दिन फ्लाइटें ऑपरेट होंगी अहमदाबाद से मस्कत के लिए। इसके अलावा मुंबई से मस्कत के लिए फ्लाइटें बताई गई हैं जो हफ्ते में पांच दिन ऑपरेट होंगी। तो अगर आप ओमान के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं एयर इंडिया की फ्लाइट से तो एयर इंडिया की टिकट बुक कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरे एयरलाइंस की भी टिकटें अवेलेबल हैं। अगर आप लखनऊ से ट्रेवल करना चाहते हैं ओमान के लिए तो सलाम एयर की भी फ्लाइट अवेलेबल है। तो जो लोग ओमान ट्रेवल करना चाहते हैं उनके लिए कई सारे फ्लाइटें अब अवेलेबल हैं ओमान के लिए। अब बात करते हैं दोस्तों नेपाल को लेकर। तो नेपाल को लेकर अभी अपडेट ये है कि नेपाल के बुद्धा एयरवेज ने इंडिया के कुशीनगर एयर, एयरपोर्ट के लिए फ्लाइट संचालन की अनुमति मांगी है भारत के डीजीसीए से। उन्होंने कहा है कि हम काठमांडू से कुशीनगर वाया लखनऊ के लिए फ्लाइट शुरू करना चाहते हैं। इसके अलावा कुशीनगर से फिर भैरवा एयरपोर्ट के लिए फ्लाइट शुरू करना चाहते हैं, इसके लिए आप हमें Permission दीजिए। इसके बारे में डीजीसीए की तरफ से कहा गया है कि Permission के लिए अर्जी आई है और जल्द ही Permission दी जाएगी। तो जब ये फ्लाइटें शुरू होगी काठमांडू से इधर कुशीनगर के लिए वाया लखनऊ, इसके अलावा भैरवा एयरपोर्ट के लिए, तो काफी लोगों को फायदा होगा, क्योंकि यूपी के पूर्वांचल के जिलों से, अवध के क्षेत्रों से बड़ी संख्या में युवा पर्यटक नेपाल जाते हैं और इसके अलावा व्यापारी भी आते जाते हैं। साथ में ही जो बौद्ध देशों के पर्यटक होते हैं वो काठमांडू आते हैं और जब काठमांडू से कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए फ्लाइटें शुरू होंगी और साथ में ही वाया भैरवा करके फ्लाइटें शुरू होंगी तो निश्चित तौर पर बड़ी संख्या में लोगों को इससे सहूलियत मिलेगी, फायदा भी मिलेगा। तो ये नेपाल को लेकर दोस्तों अपडेट हो गई। ये दोस्तों कुछ खास अपडेट थी फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर। बहरहाल आगे कोई और अपडेट होगी, खास तौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Bahrain, Oman, Dubai, तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए दोस्तों आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।